इजरायली हमलों के बाद यादें ही रह जाती हैं, घर तहस नहस हो जाते हैं और जहां हिजबुल्लाह के लोग रह रहे होते हैं वहां अपनी यादों को समेटने के लिए वो घरों के मालिक, उनके नाते रिश्तेदार आते हैं जो हमले में बच जाते हैं। इस वक्त मैं बद्रान के उसी बिल्डिंग में मौजूद हूं जहां पर कसीर को मार गिराया गया। हिजबुल्लाह का कमांडर था, लेकिन जिस घर में रहता था वो, वहां पर जो लोग मारे गए उनके अपने देखिए किस तरह से यादों को समेटने के लिए, ढूंढने के लिए कैसे इस तहस नहस हुए घर के सामने नीचे घुसकर अपने सामान समेट रहे हैं। ये महिला देखिए, इस हमले में मारे गए चार द्रूस लोगों में से एक की बहन है जो यहाँ आई है और वो उन चीज़ों को जो साबुत बची हैं समेटने की कोशिश कर रही है। देखिए, घर तो नहीं बचा लेकिन ये कप और कुछ सामान बचे हैं। What, what happened here? No, no understand English? देखिए, इन तमाम लोगों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। एक, यहाँ रहने का क्राइसिस है, दूसरा यहाँ आशियाने बर्बाद हो गए हैं। ये देखिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए अरेंजमेंट किया हुआ था इन्होंने, बड़ी बैटरी रखी है, अगर यहाँ पे लाइट ना हो तो उसके लिए इंतज़ाम किया हुआ था। और ये सब चीज़ें तहस नहस हो गई हैं। घर की हालत देखिए, अंदर सोफ़ा और तमाम चीज़ें पड़ी दिख रही हैं। ये रेफ्रिजरेटर था, शायद ये किचन का एरिया था, ये पूरा तहस नहस हो गया है। यहाँ हिजबुल्लाह का कमांडर रहता था, किराए पर ये घर दिया गया था, लेकिन अब इस किराए के बदले में कीमत देखिए कितनी चुकानी पड़ी। किराए, किराएदार के तौर पर आए एक कमांडर ने पूरा घर ख़त्म कर दिया। घर में रहने वाले जो मकान मालिक थे उनकी भी ज़िंदगी खत्म हो गई। अब उनके कुछ अपने इस मलबे को देखने के लिए, यहाँ बची खुची चीज़ों को समेटने के लिए, उन यादों को देखने के लिए जो आशियाना इन्होंने बनाया था, यहाँ पहुँचे हैं। और ये महिला पिछले काफ़ी टाइम से इसी तरह सामान जुटा रही है, लेकिन इसमें से, इस मलबे में से जो बचा खुचा है शायद वो भी इतना कीमती नहीं है। इतना बड़ा घर इन्होंने शायद, जब मैं आया यहाँ तो इनको देखा कि कितनी परेशान और ये थी, शायद इन्होंने ये सपना देखा होगा कि उनका एक घर होगा, वहाँ से आमदनी होगी और इस पहाड़ी इलाके में आमदनी का ज़रिया हो जाए तो इससे बेटर और क्या हो सकता है। लेकिन ये आमदनी का ज़रिया, हिजबुल्लाह के कमांडर को ये घर देना इन्हें कितना महंगा पड़ा। देखिए, इसराइल की एयर स्ट्राइक में ना सिर्फ इनका आशियाना तबाह हुआ, बल्कि जिन आठ लोगों की मौत हुई है उनमें से चार हिजबुल्लाह के थे और चार लोग जो हैं वो इनके द्रूज कम्युनिटी के थे। इसके पड़ोस में एक मकान है, उस पड़ोस वाले मकान के मालिक की भी इस पूरे एयर स्ट्राइक में मौत हो गई। आसपास तनाव है, टेंशन है इन खूबसूरत वादियों में, जहां बहुत ही हसीन नज़ारे देखने को मिलते हैं। वहीं युद्ध शुरू होने के बाद इजराइल की मिसाइल से इन वादियों का सन्नाटा, इन वादियों की शांति, इन वादियों का अमन टूट रहा है और इस टूटते अमन में चकनाचूर हो रहे हैं उन लोगों के सपने जो इस पहाड़ी इलाके में, यानी हम ये कहें कि बेरूत और साउथ लेबनान से दूर इस इलाके में रहकर शांति से ज़िंदगी गुसर बसर कर रहे थे, उनकी ज़िंदगी के सपने टूट रहे हैं, वो तबाही का मंजर देख रहे हैं। इसीलिए कहते हैं कि युद्ध किसी को नहीं छोड़ता, चाहे आम आदमी हो चाहे फिर फौजी। लेकिन इन घरों में जितना नुकसान हो रहा है उसे देखते हुए लगता यही है कि इजराइल में ये बर्बादी का दौर जल्दी से थमने वाला नहीं है। कैमरामैन अजीत चाको के साथ Jagvinder Patial, ABP news, Badran, Bekaa valley, Lebanon.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.